नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology का और एक मेडिसिन रिव्यू वीडियो में। आज हम रिव्यू करने वाले हैं dynapar tablet के बारे में। dynapar tablet या फिर डायनापार इंजेक्शन आप देख लो, क्योंकि डायनापार को एज ए इंजेक्शन ज्यादा यूज किया जाता है, ठीक है। और ये पेन किलर प्रकार की दवा है। तो स्टार्टिंग करते हैं इससे, किस प्रकार की दवा है बताएंगे आपको कि दवा किस प्रकार का है, सॉल्ट कॉम्पोजिशन क्या है, ये भी बताएंगे, इसके साइड इफेक्ट क्या है, कैसे काम करता है, इसके इफेक्टिविटी क्या है, और ये भी बताएंगे कि इंडियन ब्रांड ऑल्टरनेटिव्स क्या है। अगर आपको डायनापार नहीं मिलता है तो उसके बदले में कौन कौन सी दवा आप ले सकते हो। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। देखो, पहली चीज बता देते हैं कि किस प्रकार की दवा है डायनापार। dynapar tablet के बारे में यहाँ पे बात हो रही है। इंजेक्शन टैबलेट, सॉल्ट कॉम्पोजिशन तो सिमिलर ही है। यहाँ पे इसमें ये एक प्रकार के non steroidal anti inflammatory drug है जिसको हम NSAID बोलते हैं। और इसके साथ साथ अगर dynapar tablet की बात करें, यहाँ पे डायनापार में आप उसके साथ एनाल्जेसिक भी मिलता है। तो dynapar tablet में क्या होता है, एनाल्जेसिक प्रॉपर्टी और non steroidal anti inflammatory drug. चलिए अब बात करते हैं dynapar tablet की सॉल्ट कॉम्पोजिशन के बारे में। दो प्रकार के सॉल्ट इसके अंदर है। एक तो है डाइक्लोफेनेक 50 मिलीग्राम रहता है, और रहता है पैरासीटामोल 325 मिलीग्राम। 325 मिलीग्राम की पैरासीटामोल और 50 मिलीग्राम का डाइक्लोफेनेक एक साथ मिलके आता है और बनता है dynapar tablet. और इंजेक्शन में भी डायनापार में डाइक्लोफेनेक पैरासीटामोल रहता है और उससे दर्द जो है वो कम होता है। अब बात करते हैं कि dynapar tablet कब प्रिस्क्राइब किया जाता है या फिर डायनापार इंजेक्शन SOS कब चाहिए होता है। देखो, dynapar tablet तभी दिया जाता है अगर किसी प्रकार के आपके शरीर में दर्द रिलेटेड प्रॉब्लम है, मसल पेन हो, मस्कुलोस्केलेटल जो दर्द होता है वो वाला दर्द हो, अर्थराइटिस की दर्द हो, ऑस्टियोआर्थराइटिस, रूमेटॉइड आर्थराइटिस, किसी प्रकार के अर्थराइटिस हो, बैक पेन हो, लो बैक पेन हो, ये सारी चीज में किसी प्रकार से आपको चोट आया है उसके चलते बहुत ज्यादा दर्द हो रहा है मसल और हड्डियों में, वहां पे दिया यूज किया जाता है। और दांतों की दर्द, बहुत दर्द हो रहा है, आप सह नहीं पा रहे हो, तब भी एज एन इंजेक्शन इसको दिया जाता है, टैबलेट भी दिया जा सकता है। अब कुछ केसेस में पोस्ट ऑपरेशन, जब सर्जरी होता है उसके बाद कुछ दिनों तक दर्द रहता है सर्जरी के एरिया में, तो वो दर्द कम करने के लिए भी dynapar tablet दिया जाता है या फिर डायनापार इंजेक्शन दिया जा सकता है। डायनापार इंजेक्शन तब दिया जाएगा जब आपका दर्द बहुत ज्यादा हो और कम टाइम के अंदर आपको दर्द को कम करना होता है तब। अदरवाइज अगर आपके हाथ में टाइम है और दर्द का लेवल जो आप सह पा रहे हो तो वहां पे टैबलेट दिया जाएगा, क्योंकि टैबलेट थोड़ा स्लोली काम करेगा, इंजेक्शन जाहिर सी बात है ज्यादा फास्ट काम करेगा। अब बात करते हैं कि dynapar tablet या इंजेक्शन, इसके साइड इफेक्ट क्या है। देखो, साइड इफेक्ट है, अगर बहुत ज्यादा मात्रा में शरीर में एट ए टाइम ये आ जाता है तो हो सकता है उससे आपको एक उल्टी जैसा टेंडेंसी हो, खाली पेट आपको नहीं लेना है, स्टमक पेन होगा। जब अगर खाली पेट आप लेते हो तो ऐसा लगेगा कि आपके स्टमक जल रहा है, आपका अंदर मतलब जलन जैसा फीलिंग होगा, एसिडिटी ज्यादा हो जाएगा। तो इसीलिए एंटासिड जरूर कंज्यूम करना होता है ऐसे टैबलेट लेने से पहले। सुबह आपको खाली पेट एंटासिड लेना है, खाने से पहले एंटासिड लेना है, खाने के बाद ये टैबलेट लेना है, खाने से पहले ये टैबलेट नहीं लेना है, ठीक है। और अगर ये प्रोलॉन्ग कोई ले रहा है फॉर देखो पोस्ट ऑपरेटिव पेन को कम करने के लिए या फिर अर्थराइटिस के प्रॉब्लम में अगर काफी महीनों से आप ले रहे हो तो हो सकता है आपको किडनी में इंपैक्ट करे और प्राइमरी लीवर का जो एंजाइम्स है उसका मात्रा चेंज कर देगा ब्लड में। तो लीवर फंक्शन टेस्ट करवाएंगे तो आपको पता चलेगा कि मात्रा बदल, जो नॉर्मल रेंज होना चाहिए सारे के सारे पैरामीटर्स की वो थोड़ा चेंज हो जाए। अब बात करते हैं कि ये dynapar tablet की इफेक्टिविटी के बारे में। देखो dynapar tablet है तो बहुत इफेक्टिव और खास करके डायनापार को टैबलेट में उतना फेमस नहीं है, इंजेक्शन में ज्यादा यूज किया जाता है। SOS injection में डायनापार बहुत अच्छा काम करता है और वहां पे आपका दर्द कम करने के लिए, अगर बुखार है उसको भी कम कर देगा। शॉर्ट टर्म यूज के लिए काफी अच्छा दवा है, मगर लॉन्ग टर्म में यूज नहीं करना है और खाली पेट टैबलेट नहीं लेना है, ये चीज दिमाग में बिठा लेना। अब बात करते हैं dynapar tablet की ब्रांड ऑल्टरनेटिव्स क्या है, इंडिया में कौन कौन सी ब्रांड ऑल्टरनेटिव्स आपको मिलेगा। आपके स्क्रीन के सामने ये रहा, इसमें आता है वोवेरान। वोवेरान में भी डाइक्लोफेनाक पैरासीटामोल होता है जो आप इस्तेमाल कर सकते हो। डाइक्लोजेसिक में होता है डाइक्लोफेनाक पैरासीटामोल, आप यूज कर सकते हो। कॉम्बिफ्लैम बोल के एक आता है जिसमें पैरासीटामोल के साथ साथ डाइक्लोफेनाक तो नहीं होता है मगर आइबुप्रोफेन होता है, जो भी एक प्रकार के एंटी इंफ्लेमेटरी ड्रग है, मगर यहाँ पे वो एग्जैक्ट कॉम्पोजिशन नहीं होता। एग्जैक्ट कॉम्पोजिशन आपके सामने वोवेरान है, डाइक्लोफेनाक है। अब वोवेरान का भी टाइप है, वोवेरान SR वगैरह है, मगर डाइक्लोजेसिक और वोवेरान ये दो एग्जैक्ट कॉम्पोजिशन में है और थोड़ा अलग कॉम्पोजिशन में, मगर एक ही काम करने वाला दवा कॉम्बिफ्लैम है जिसमें पैरासीटामोल और आइबुप्रोफेन की कॉम्बिनेशन आता है। तो ये रहा आपके सामने सारे के सारे इंफॉर्मेशन। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ, फैमिली मेंबर्स के साथ, सब्सक्राइब करना इस चैनल को ताकि ऐसे वीडियो आपको मिले। Thank you, bye.